डिली दे मुखमांत्री अरविंद केजरी बाल नूँ दिली दे दाल्त तों वड़ा चटका लेगा राऊजवी नए केजरीबाल नूँ समन जारी कीता है इस मामले नू लएके दिली दी केविनिट मंतरी आथशी ने प्रेस कॉंफरेंस की थी जस्दरान उना कहा कि अदाल्त दा सनमान कर देने ते आमादवी पार्टी अदाल्त विच अपना पक रखेगी या ते दसेगी किस तरह बीजेपी स्यासत खेड रही है या ते केजरी वा राउज अवन्यू कोट ने दिली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरी वाल जी को समन किया है और कोट में अपियर करने को कहा है हम कोट के आदेश का सम्मान करते हैं और हम इस मैटर में जो ओनरिबल कोट है राउज अवन्यू कोट उसके सांकोट के सामने अपना पूरा पक्ष रखेंगे कि क्यों दिली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरी वाल जी ने जो पाँच समन एडी ने उनको दिये उस पर क्यों नहीं गए नंबर वन और सबसे महत्वपूर्ट हम ओनरिबल कोट को ये बताएंगे हम नयाले को ये बताएंगे कि जो पाँचों समन एडी ने इशू किये ये शत प्रतिशत गैर कानूनी थे हर समन आने के बाद दिली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरी वाल जी ने लिखित रूप में उस समन में क्या-क्या गैर कानूनी है इडी को बताया इडी से कई सवाल पूछे लेकिन कभी भी इडी का इन में से किसी भी मुद्दे पर जवाब नहीं आया और ना ही पाँच चिठीयों के बावजूद इडी ये साबित कर पाई कि उनके समन्स गैर कानूनी नहीं है उनके समन्स इलीगल नहीं है तो ये जैसा कहते हैं कि प्रत्यक्षी प्रमाण है इडी का इन चिठीयों को जवाब ना देना ये बात दिखाता है कि इडी के पास कोई आधार नहीं है इन समन्स की लीगालिटी को प्रूव करने का दूसरी बात हम राउज आवन्यू कोर्ट को ये भी पूरा सीकुएंस बताएंगे कि किस तरह से पहले भारतिय जनता पार्टी प्रेस कॉन्फरेंस करती है प्रेस कॉन्फरेंस में कहती है कि अर्विंद केजरिवाल जेल जाएंगे भारतिय जनता पार्टी ये कहती है कि इडी अर्विंद केजरिवाल को अरेस्ट करने वाली है और भारतिय जनता पार्टी की प्रेस कॉंफरेंस के तुरंत बाद E.D. का समन आ जाता है ये क्या दिखाता है ये दिखाता है कि ये समन किसी लीगल आधार पे नहीं भेजा जा रहा ये समन किसी जाच के लिए नहीं भेजा जा रहा ये एक राजनैतिक साजिश है जिसके तहत ये कोशिश की जा रही है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी को EDK office बुला के arrest कर लिया जाए ऐसा कैसे हो जाता है कि एक दिन भारतिय जंता पार्टी की press conference होती है उसके अगले दिन एक समन आ जाता है भारतिय जंता पार्टी की दूसरी प्रेस कॉन्फरेंस होती है उसके बाद दूसरा समन आ जाता है तीसरी प्रेस कॉन्फरेंस होती है तीसरा समन आ जाता है तो जो इन समन्स का भारतिय जंता पार्टी की press conferences के साथ correlation है और जो अर्विंद केजरिवाल जी को arrest करने की गिरफतार करने की साजिश है ये भी हम कोट के सामने रखेंगे तीसरी बात जो हम माननिय न्यायाले के सामने रखेंगे ये सवाल जो हम E.D. से बार बार पूछ रहे हैं कि दो सान से इस तधा कथित शराब गोटाले की जाँच चल रही है ऐसा क्या हो गया कि जस्ट लोकसभा चुनाव से पहले समन पे समन समन पे समन समन पे समन भेज़े जा रही है दो साल तक E.D. का कोई इंटरेस्ट नहीं था अर्विन केजरिवाल जी से पूछताच करने में लेकिन जैसे ही लोकसभा चुनाव आता है करीब आता है प्रचार का समय आता है तब अर्विन केजरिवाल जी को समन पर समन भेज़ा जा रहा है तो हम मानियन नयायाले के सामने